राइस्थान में दुनों विधान सभा चुनाओ का प्रचार अभ्यान जोर उपर है तमाम दलों के उमिद्वार ना केवल जन सभाई कर रहे हैं बलकि घरगर जाकर लोगों से वोट माग रहे हैं यहां मुकाबला बीजेपी और कॉंग्रेस के बीच है दोनों ही दल अपने अधिकतर उमिद्वारों का इलान कर चुके हैं नई उमिद्वारों ने नामांकन भी दाखिल कर दिया है नामांकन के तोरान उमिद्वारों ने जो हलफ नामे दाखिल किये हैं उनमें से कुछ दिल्चस्प जानकारियां भी सामने आ रही है करोड़ पती से अरब पती हो गई सिद्धी कुमारी जिने पीजीपी ने बीकानेर पूरो से अपना उमिद्वार बनाया है सिद्धी कुमारी पाँच साल में करोड़ पती से अरब पती बन गई है 2018 में दिये गए हलफ नामे के मुताविक उनकी कुल संपती 8.89 करोड रुपए थी जो अब बढ़कर 1.1 अरब रुपए हो गई है बीकानेर राजगराने की पूरो महरानी और सिद्धी कुमारी की माँच शुशलिया कुमारी की मौत के बाद उनकी संपती का एक बड़ा हिस्सा सिद्धी कुमारी को दिया गया था जिसकी कीमत 80 करोड रुपए से जादा थी पूरु सियम वसुंदर राजे की संपती में भी इजाफा पूरु सियम वसुंदर राजे की जोयलरी में 1 करोड रुपए का इजाफा हुआ है 2018 में दिएगे हलफ नामे के मुताविक उनके पास 1.8 करोड रुपए की जोएनरी थी जो इस बार बढ़कर 2.40 करोड रुपए हो गई है बैंक में जमाराशी भी 5 साल में 51 लाख रुपए से बढ़कर 58,74 रुपए तक पहुच गई है CP जोशी है इतने करोड के मालिक राज सम्मच जिले की नात द्वारा विधान सभाड सीच से कॉंग्रेस प्रत्याशी और वरतमान विधान सभाड रुपए की समपत्ती है उनके पास आभूशन के नाम पर कुछ नहीं है हलफनामी के मताबिक उनके पास 36,551 रुपए कैश जबकी एक करोड रुपए की अचल समपत्ती है